नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। और कल जो है आपको पता है धनतेरस है, तो दीपावली आ गई है, तो आप सभी को दीपावली की ढेरों ढेर शुभकामनाएं और बधाई। और चलिए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की और चर्चा करेंगे आज के सेशन में कछवाहा वंश के बारे में। कल हमने कुछ पढ़ा था कछवाहा वंश के बारे में, उससे आगे चलते हैं। आज हमें भारमल और भारमल के आगे के शासकों के बारे में जो है वो अध्ययन करना है। तो कैसे हैं आप? राधा कौशल जी स्वागत आपका, फारूक हुसैन जी कैसे हैं, सुलोचना जी, अलका और राहुल कश्यप, ममता स्वामी, आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। अनिल राणा जी कैसे हैं आप? आपका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। 21 नंबर सेशन है, इससे पहले 20 सेशन जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं हिस्ट्री के, अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो भी देख सकते हैं। और हम चर्चा कर रहे हैं आमेर के कछवाहा वंश की। लास्ट सेशन में हमने देखा कि किस प्रकार से जो है वो ढोला मरवन की प्रेम कहानी होती है। कमेंट किया था बच्चे ने कि सर आपने जैसलमेर लिखाया है आ, मरवन को, तो उस समय जो था बीकानेर नहीं था, उस समय बीकानेर तो था नहीं, तो पुंगल वर्तमान में तो चलो बीकानेर में आता है, लेकिन उस समय बीकानेर वगैरह नहीं था, पुंगल जो है जैसलमेर ही था। और आपकी बुक में भी जैसलमेर लिखा, पुंगल मैंने यहाँ पे लिख रखा है। और इनका जो है ढोला और मरवन का जो है वो विवाह होता है, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं तो हमने पंचम देव कछुआ पढ़ा, रतन सिंह कछुआ पढ़ा और भारमल से आज हमें जो है वो शुरुआत करनी है। देखिए, भारमल राजस्थान का वह प्रथम शासक जिसने मुगलों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए। राजस्थान का वह प्रथम शासक जिसने मुगलों के साथ संधि की। आमेर के कछवाहा वंश का प्रथम शासक जिसने किसी मुगल के साथ अपनी पुत्री का विवाह किया। ये सारे क्वेश्चन यहां से जो है कवर हो जाएंगे। तो चलिए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की और चर्चा करते हैं भारमल के बारे में। पंद्रह से लेकर और सत्रह सौ पंद्रह सौ चौहत्तर तक इनका शासनकाल रहा। देखिए, जैसा कि हमने लास्ट सेशन में पढ़ा था कि जो भारमल था उसने अपने भतीजे अस्करी को जो है वो गद्दी से हटा के ये खुद जो है वो शासक बना था। ठीक है, तो एक तो इसका यहाँ पर अस्करी दुश्मन है ही, इसके अलावा भारमल जब शासक बना है तो उस समय जो है, अगर आपको एक पुराना शासक का नाम याद आ रहा हो, आमेर के अंदर पूर्णमल एक शासक हुआ है और पूर्णमल का पुत्र था सूजा। पूर्णमल नामक क्या हुआ है, एक शासक हुआ है और इस पूर्णमल का पुत्र था जिसका नाम था सूजा। पुत्र सूजा अपने आप को आमेर का उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी मानता है। हालांकि शासक कौन है अभी, भारमल है, लेकिन सूजा जो है वो भारमल को आमेर का शासक नहीं मानता है और ये कहता है कि मैं इस आमेर के मैं इस आमेर के शासन का उत्तराधिकारी हूं। कौन? सूजा। सूजा किसका पुत्र है? पूर्णमल का पुत्र है। और सूजा ने भारमल को गद्दी से हटाने के लिए क्या किया, मेवात के सूबेदार शरफुद्दीन के साथ मिल गया। सूजा आमेर का शासन प्राप्त करने के लिए प्राप्त करने के लिए मेवात के सूबेदार, मेवात के मुगल सूबेदार लिखो ऐसे, मुगल सूबेदार, मेवात के मुगल सूबेदार शरफुद्दीन से मिल गया और शरफुद्दीन के साथ मिलकर इसने क्या किया, आमेर पर आक्रमण किया। किसने? सूजा ने। याद रखना, बहुत ही महत्वपूर्ण यहां से आप चर्चा कर रहे हैं। तो इसके बाद क्या हुआ, सूजा ने शफरू, एक मिनट रुकना, गलत कर दिया कुछ, शरफुद्दीन के साथ मिलकर आमेर पर आक्रमण। इस आक्रमण में जो है वो भारमल दुर्ग छोड़कर अरावली की पहाड़ियों में चला, यानी भारमल भाग गया। भारमल क्या है, यहां से भाग जाता है। अब देखो इसके बाद क्या होता है, भारमल यहां से भाग जाता है और ये जो आक्रमण किया ये कब किया, पंद्रह सौ अट्ठावन में किया, याद रखना। आक्रमण कब किया ये यहां लिख देता हूं, पंद्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में ये आक्रमण जो है वो होता है और आमेर छोड़कर ये जो है भारमल भाग जाता है। पंद्रह सौ इकसठ में जो है वो अब शासक कौन बन गया, सूजा बन गया है। और पंद्रह सौ इकसठ में सैफुद्दीन ने भारमल के पुत्र जगन्नाथ, आसकरण के पुत्र राज सिंह और जगमाल जो कि जोबनेर का था उसके पुत्र खंगार को क्या बना लिया, बंदी बना लिया और इनसे पैसे की मांग की। शरफुद्दीन ने पंद्रह सौ इकसठ में आमेर आकर भारमल के पुत्र, ये क्या थे, दुर्ग पर रक्षा कर रहे थे, है ना, दुर्ग के रक्षक थे ये। भारमल का जो पुत्र था वो था जगन्नाथ। आसकरण जो था ना, आसकरण, आसकरण का पुत्र जो था उसका नाम क्या था बताओ, आसकरण का पुत्र था राज सिंह। और एक और शासक है आपका जिसका बेटा भी यहां पर जो है वो जग, जगमल, जगमल के पुत्र थे।
इसका जो पुत्र था खगाड़। इन तीनों को इन्होंने क्या बना लिया? बंदी बना लिया लिया और पैसे की मांग की कि इतने पैसे दे दो तभी आपको जो है वो आपके बच्चों को लौटाया जाएगा। ठीक है, इस तरीके की सिचुएशन बन जाती है। भारमल जो है काफी ज्यादा विपदा में आ जाता है। छब अब भारमल को यह पता चला कि अकबर जो है वो अकबर जो है वो कहाँ आ रहा है? अजमेर आ रहा है, अजमेर शरीफ की दरगाह पर। ठीक है, अकबर जो है वो कहाँ आ रहा है? अजमेर आ रहा है। ऐसी जानकारी मिलती है किसको? भारमल को। 26 जनवरी उन्नीस सौ बासठ, पंद्रह सौ बासठ, सॉरी, छब्बीस जनवरी पंद्रह सौ बासठ को अकबर अजमेर यात्रा पर आता है और ये ढूंढाड़ होकर आता है, ढूंढाड़ मार्ग से। ठीक है, तो यहां पर भारमल ने सोचा कि ये जो सरफुद्दीन है ये जाकर, क्योंकि ये मुगल सिपाही तो था, मुगल सामंत, ये मुगलों का ही सैनिक था, तो भारमल ने सोचा कि ये जाकर जो है वो अकबर के बारे, अकबर को ये सारी बात बताएगा, इससे अच्छा मैं खुद जाके अकबर के सामने अधीनता स्वीकार कर लेता हूं, इससे अकबर मुझसे खुश हो जाएंगे और वो मुझे आमेर का राजा फिर से बना देंगे। अगर यहां पर चला जाता है कौन? शरफुद्दीन अगर चला जाता है अकबर के पास मुझसे पहले, तो वो किसको शासक बना देंगे? वो सुजा को शासक बना देंगे, है ना। सुजा को वो क्या बना देंगे? शासक बना देंगे। तो इस तरीके से भारमल ने आमेर का राजा बना बना रहने के लिए क्या की, सांगानेर के अंदर, कहां पर? सांगानेर में एक मुगल इनका सहयोगी था, एक सेनापति था जिसका नाम था चगताई खां। क्या नाम था? चगताई खां। चगताई खां के सहयोग से, सांगानेर में चगताई खां के सहयोग से अकबर से मिला। और जब भारमल अकबर से मिला उस समय अकबर का एक हाथी था, वो काफी ज्यादा गुस्से में था और भारमल ने उस हाथी को भारमल ने उस हाथी को वश में कर लिया। एक सेकंड रुको।
26 जनवरी उन्नीस सौ बासठ को सांगानेर में मिलता है। यहाँ पर उनके जो है हाथी को अपने नियंत्रण में करता है। इससे अकबर भी जो है वो काफी ज्यादा खुश हो गया और फिर भारमल ने जो है अकबर की अधीनता स्वीकार की और 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ को 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ को अपनी पुत्री, पुत्री के नाम के लेकर काफी ज्यादा जो है वो कंफ्यूजन हो जाती है, तो आज आप ये क्लियर कर लो इनकी पुत्री का नाम क्या था। हरकाबाई भी नाम था, हरकाबाई, और अकबर की जो है वो क्या करवा दी, शादी करवा दी। हरकाबाई अकबर की शादी, विवाह करवा दिया। हरकाबाई का अन्य नाम क्या है, देखो अन्य नाम क्या क्या है इनके। अन्य नाम हरकाबाई को ही जो है वो क्या कहा जाता था, मानमती बाई भी कहा जाता था। मानी बाई दूसरी है, याद रखना, मानी बाई दूसरी है, मान, मानमती, मानमती बाई, ठीक है। और ये जो हरका है या मानमती है, ये युद्ध कला में भी बहुत ज्यादा निपुण थी, ठीक है। युद्ध कला में भी ये काफी ज्यादा जो है वो निपुण थी, युद्ध कला को बहुत अच्छे से जानती थी, शस्त्र चलाना जानती थी, इसीलिए इसे जो है वो योद्धाबाई भी कहा जाता था। योद्धाबाई, योद्धा, योद्धा होता ना, योद्धा, योद्धाबाई, योद्धा नहीं योद्धा। और ये बात कहां से मिली है हमें, इस बात की जानकारी बीकानेर अभिलेख से इसकी जानकारी मिलती है कि हरकाबाई को जो है वो योद्धाबाई कहा जाता था। बीकानेर अभिलेख से इसकी जानकारी जो है वो प्राप्त होती है कि योद्धाबाई भी इसको जो है वो कहा जाता था। और शादी के बाद इसे मरियम उज्जमानी कहा गया, मरियम उज्जमानी, ये विवाह के बाद मुगलों ने इसको नाम दिया। तो इस तरीके से जो है इनका विवाह होता है सांभर, सांभर झील पर, सांभर झील के किनारे इनके विवाह का जो है आयोजन किया जाता है 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ को। और यहां पर जो है इन दोनों से विवाह के बाद यानी 9 माह बाद एक पुत्र जन्म लेता है, जिसका 9 महीने की जनरली ये तो प्रोसेस ये 9 महीने की, लेकिन विवाह के बाद हरकाबाई और अकबर से जो पुत्र प्राप्त हुआ उसका नाम क्या है, सलीम है।
पुत्र सलीम। और सलीम को ही क्या कहा गया है आगे चलकर? जहांगीर कहा गया है, जहांगीर। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं। अब इस विवाह संबंध के बाद जो है वो भारमल ने क्या किया, अकबर ने भारमल को कई उपाधियां दी, जैसे अमीर उल उमरा की उपाधि दी इनको, भारमल को। क्या उपाधि दी? भारमल को अकबर द्वारा दी गई उपाधियां। कौन कौन सी उपाधि दी इनको? इनको उपाधि दी गई अमीर उल उमरा की, इनको उपाधि दी गई, इनको उपाधि दी गई आ, राजा की, है ना, राजा की उपाधि। इनको जो उपाधि दी गई वो दी गई आपकी, हाँ ये दो ही उपाधि दी गई। इसके अलावा इन्हें पांच हजारी, पांच हजार मनसब, ठीक है। इसके बाद जो है इनकी मृत्यु हो जाती है और आगे चलते हैं तो फिर इनके बाद इनका पुत्र बनता है शासक, जिसका नाम है राजा भगवंत दास। इनके बहुत सारे पुत्र थे, लगभग लगभग जो है इनके दस से बारह पुत्र थे और उनमें से सबसे बड़े जो पुत्र थे वो कौन थे? भगवंत दास थे, जो शासक बनते हैं। लिखिए राजा भगवंत दास। हाँ, जात स्वार दोनों मिलके मनसब बनता है, ठीक है। हाँ, पांच हजार मनसब और पांच हजार जात, दोनों को संयुक्त रूप से जात और सवार, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जो शासक बनते हैं वो कौन बनते हैं? इन्हीं के पुत्र भगवंत दास बनते हैं।
इनको भगवान दास भी कहा गया है, कुछ जगह भगवान दास भी इनको लिखा गया है। इनका जो शासनकाल है वो रहा है 1574 से 1589 तक, ठीक है, ये इनका शासनकाल रहा है। इनके शासनकाल में कोई बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण घटनाएं तो नहीं घटी है, लेकिन एक प्रमुख घटना घटी है कि इनकी पुत्री है, इनकी एक पुत्री है और पुत्री का नाम जो है वो क्या है, इनकी पुत्री है जिनका नाम है मानबाई। पुत्री मानबाई का विवाह विवाह जहांगीर से करवाया। अब देखो, मुगलों के साथ जैसे ही संबंध स्थापित होते हैं आमेर के कछवाहा वंश के, वो अपनी हिंदू रीति रिवाज ही भूल गए। क्या भूल गए? हिंदू रीति रिवाज भूल गए। यानी ये जो जहांगीर पुत्र था वो किसका था? किसका पुत्र था ये? किसका पुत्र था? हरकाबाई का ही तो था, हरकाबाई का ही पुत्र था ना ये जहांगीर। और हरकाबाई जो है वो किस भगवान दास की क्या हो गई? बहन हो गई। भगवान दास की बहन हुई कि नहीं हुई? और इसके पुत्र से इसकी पुत्री का विवाह कर दिया, तो ये तो भाई बहन हुए, हुए कि नहीं हुए? हुए कि नहीं हुए? भाई मान लीजिए कि आपकी, आपके मामा जी का लड़का या आपके मामा जी की लड़की आपके क्या लगते हैं? मामा जी का लड़का भाई लगता है, है कि नहीं है? मामा जी का लड़की जो है आपके क्या लगेगी? हाँ, बहन लगेगी। लेकिन चूंकि इन्होंने मुगलों के साथ संबंध स्थापित कर लिए और मुगल जो है वो इनमें आ गए संस्कार, और इन्होंने अपने हिंदू संस्कारों को छोड़कर और मुगलों के संस्कारों को अपनाया, प्लस राजनीतिक फायदा उठाने के लिए और अपने को कुछ करना नहीं पड़े इसलिए इन्होंने दोनों भाई बहनों का विवाह कर दिया, जो कि इतिहास में काफी ज्यादा ये बात शर्मिंदा है। हमारे हिंदू धर्म में ऐसे आपको उदाहरण नहीं मिलते हैं, लेकिन भारमल ने, भगवान दास ने ऐसा किया है, भाई बहनों का विवाह कर दिया, भाई पुत्री है इसकी, और भाई बहन का विवाह करवा दिया इन्होंने। अच्छो बावड़ो इतिहास खराब कर गयो आपनो सारो। आप आमेर का आप आमेर के इतिहास को छोड़कर मेवाड़ का, जोधपुर का, बीकानेर का किसी का भी इतिहास पढ़ो, लेकिन सबसे ज्यादा जो गिरा हुआ इतिहास है या सबसे ज्यादा जो हमें दुख पहुंचाने वाला इतिहास है वो यहाँ पर भारमल और उसके बेटे भगवान दास का। ये इतना ज्यादा जो है सत्ता का लालची तो कोई नहीं बना था। ये जो मानबाई है, ये जहांगीर जो है ना बहुत ज्यादा क्या पीते हैं, शराबी हो जाते हैं। ये शराबी था, ये बहुत ज्यादा शराब पीता था, और इस बात से कौन हो गई थी, मानबाई दुखी हो गई थी, है ना, कि जहांगीर बहुत ज्यादा शराब पीता है। हालांकि इनके एक, इनके एक पुत्र हुआ था, पुत्र का क्या नाम था जल्दी से कमेंट बताओ, जिसका विवाह आगे चल के हम चर्चा करेंगे। इनका एक पुत्र हुआ खुसरो, खुसरो, खुसरो जो था इनका क्या था, पुत्र था, याद रखना। लेकिन मानबाई थोड़े समय के बाद जो है जहांगीर की शराब से परेशान होकर इसने आत्महत्या कर ली, आत्महत्या कर ली इसने, छोड़ दुनिया छोड़कर चली गई, बस इतना ही है। और फिर भगवान दास जो है इसकी भी जो मृत्यु है वो हो जाती है, ठीक है। <clears throat> मृत्यु इनकी कहां पर हुई, मृत्यु इनकी हुई लाहौर में। लाहौर में कहां हुई इनकी मृत्यु, लाहौर में इनकी जो है वो मृत्यु हो जाती है। देखिए जीवन में चाहे कैसी भी परिस्थितियां हो, हालांकि राजनीति जो है आज भी वैसी है जैसे भारमल। आज भी आप देखोगे बड़े-बड़े जो हमारे राजनेता है जो जनरली हमें हिंदू मुस्लिम आदि के नाम पे लड़वाते हैं, उनमें कोई आपस में बैर नहीं है, वहां पर वापस वैसे ही विवाह हो जाते हैं। यानी बड़े लोगों में जो पैसे वाले लोग हैं जिन्हें हम अपर क्लास कहते हैं, समाज में तीन क्लास होती है, अपर क्लास, मध्यम श्रेणी और निम्न श्रेणी, है ना। निम्न श्रेणी में सबसे ज्यादा जाति पाती है, मध्यम श्रेणी में भी जाति पाती है, लेकिन उच्च जो श्रेणी है, जो धनवान लोग है, करोड़पति लोग है ना, उनमें कोई जाति पाति नहीं है। वो कोई जाति नहीं देखते, वो देखते हैं फायदा। क्या देखते हैं, प्रॉफिट। वहां पर कोई ऐसी नहीं है, कोई एसटी नहीं है, कोई हिंदू नहीं है, कोई मुस्लिम नहीं है। वो क्या देखते हैं कि अगर मैं अपने बच्चों की शादी कर रहा हूं तो मुझे प्रॉफिट कितना हो रहा है, कितना धन मिल रहा है, अगली पार्टी कितनी धनवान है, ये वो ये देखते हैं। जाति पाति से उनको कोई लेना देना जो है वो जनरली नहीं होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट शासक बनते हैं आपके, वो कौन बनते हैं, मान सिंह प्रथम बनते हैं। कौन बनते हैं, मान सिंह प्रथम।
और इनका जो शासन काल है मानसिंह प्रथम का, वो है 1589 से लेकर और 1614 तक। ठीक है, इनके शासनकाल की मुख्य घटनाएँ अगर देखते हैं तो ये भगवंत दास का पुत्र है। और मजे की बात बताऊँ कि इन्होंने भगवंत दास गुलामी तो भारमल नहीं की थी, लेकिन भगवंत दास तो गुलामी में भारमल से आगे निकल गया। दोनों बाप बेटे मान सिंह और भगवंत दास ने अपना पूरा जीवन मुगलों की अधीनता में बिताया और इन्होंने राजस्थान के अनेकों राजाओं को मुगलों का गुलाम बनाने का प्रयत्न किया। बाप बेटे दोनों मात्र और मात्र 12 वर्ष की आयु में ही भगवंत दास ने अपने पुत्र मान सिंह को अकबर के यहां मुगल दरबार में भेज दिया था, 12 साल की उम्र में ही। ठीक है, भगवंत दास का क्या है, ये पुत्र है। भगवंत दास का पुत्र 12 वर्ष की आयु से ही मुगल दरबार में, ठीक है। और क्या है, अगर इसके बाद बात करें तो 1512 वर्ष की आयु मुगल दरबार में चला गया था ये, पंद्रह में ही चला गया था। कब चला गया था? पंद्रह में ही चला गया था। इसके बाद अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर में जो है वो पंद्रह सौ उनहत्तर में अकबर के रणथंभौर, अकबर ने जो रणथंभौर अभियान किया था ना, रणथंभौर आक्रमण में, आक्रमण में भगवान दास और भगवान दास और पुत्र और इनके पुत्र मान सिंह अकबर की ओर से शामिल हुए। यानी इन पिता पुत्रों ने राजस्थान के अन्य जो राजपूत शासक थे उनको मुगलों की अधीनता स्वीकार कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ये बात आप जरूर याद रखना, इन दोनों पिता पुत्रों ने। इसके बाद अगर हम चर्चा करते हैं, इसके बाद अगर आगे चलते हैं तो एक युद्ध होता है सरनाल का युद्ध। बताओ किस किस के मध्य हुआ था सरनाल का युद्ध? कब होता है ये युद्ध? सरनाल का युद्ध 1572 में होता है। और ये जो युद्ध होता है वो होता है किस किस के मध्य में? ये जो युद्ध होता है इसमें मुगल और मोहम्मद हुसैन मिर्जा, हुसैन मिर्जा, ये कहाँ के हैं? गुजरात के, गुजरात के। इनके मध्य ये युद्ध होता है। और इसमें मुगलों की तरफ से जो युद्ध लड़ा था वो किसने लड़ा था? मान सिंह ने। मान सिंह, मान सिंह सेनापति था इस युद्ध में। मान सिंह ने नेतृत्व किया और इस युद्ध में ये मान सिंह जो है वो क्या होता है? विजय होता है, सफल होता है। ये एकमात्र इसका गुजरात में युद्ध था, आगे इसने कोई गुजरात अभियान नहीं किया, बस एक ही अभियान था मान सिंह का गुजरात का ये। इस युद्ध में मान सिंह विजय हुआ, इससे खुश होकर अकबर ने इन्हें पहले 5000 और फिर 7000 मनसब दिए। अकबर ने इन्हें 5000 और 7000 मनसब दिए। सात हजारी मनसब जो थे वो बहुत कम शासक थे। मान सिंह ही ऐसा शासक था जिसको सात हजारी मनसब प्राप्त था आमेर के, आमेर के मान सिंह को ही। इसके अलावा औरों को नहीं मिला हुआ था, हिंदू शासकों को। अकबर ने काबुल, बंगाल व बिहार का गवर्नर बनाया इन्हें। अकबर ने मान सिंह को बिहार, बंगाल व काबुल का गवर्नर गवर्नर बनाया। यहां काबुल में इन्होंने पांच सूबों को जीता, पांच सूबों पर विजय प्राप्त की। ठीक है, इसके बाद अगर आगे चलते हैं तो बिहार में इन्होंने बिहार में इन्होंने जो है मानपुर नामक शहर बसाया अपने नाम पर। बिहार में मानपुर नामक शहर बसाया। इसके अलावा इन्होंने जो है वो बंगाल में अकबर नगर की स्थापना की। बंगाल में अकबर नगर, वर्तमान में इस अकबर नगर को क्या कहा जाता है, कमेंट करके बताओ। अकबर नगर की स्थापना की। वर्तमान में इस अकबर नगर को जो है वो क्या कहा जाता है, राजमहल कहा जाता है। राजमहल, याद रखना ये। इसके अलावा जो है इन्होंने क्या किया, बंगाल, पूर्वी बंगाल के राजा केदार, पूर्वी बंगाल के राजा केदार से शीला माता की मूर्ति आमेर लाकर आमेर में मंदिर बनाया, मंदिर बनाया। ये जो शीला माता है इसको इन्होंने क्या बनाया, अपनी इष्ट देवी बनाया, इष्ट देवी। तो क्यों कमेंट में बताओ कि आमेर के कछवाहा वंश की कुल देवी कौन है, कुल देवी फिर कौन है? ये इष्ट देवी हो गई तो कुल देवी कौन है? कुल देवी जमवाय माता, आज हमने दो करंट अफेयर के सेशन किए छोटे शॉर्ट वीडियो के रूप में। दो करंट अफेयर के हमने क्वेश्चन आपको बताए। आप बताएं कि आपको वो करंट अफेयर के क्वेश्चन कैसे लगे और आपको वो तरीका कैसा लगा, है ना। हालांकि बताए तो साधारण तरीके से ही है, लेकिन शॉर्ट वीडियो है, आपको ज्यादा ऐसे वो नहीं हुआ। कल एक बच्चा कह रहा था ना सर मैं तो पढ़ता पढ़ता बोर हो गया, शॉर्ट वीडियो है, फट से देखा, एक एक सेकंड एक मिनट का वीडियो है और उसमें आपको क्वेश्चन पता चल गया। तो आप कहोगे तो इस तरीके के पांच क्वेश्चन रोज हम करेंगे, पांच से दस क्वेश्चन रोज करें। आप कमेंट करके बताओ कि आपको वो सेशन कैसा लगा, छोटा छोटा जो था, और उसमें हम राजस्थान के करंट अफेयर के मोस्ट जो क्वेश्चन है उस तरीके के क्वेश्चन आपको पहुंचाने का प्रयास करेंगे और उसकी भी एक playlist बना देंगे और उस playlist से आप जो है वो सारे शॉर्ट वीडियो देखकर और अपना डेली के पांच क्वेश्चन लिखोगे तब भी जो है एक दिन के पांच क्वेश्चन होंगे, महीने के डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाएंगे और तीन महीने हैं तो लगभग पांच सौ क्वेश्चन हो जाएंगे और पांच सौ क्वेश्चन में से आपके दस क्वेश्चन तो आ ही सकते हैं, आ सकते हैं ना अगर ठीक ठाक हो तो, ठीक है। तो आप कमेंट करके बताओ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। माता इनकी इष्ट देवी जो है वो कौन है? इष्ट देवी जो है इनकी वो है जमवाय माता, और सॉरी कुल देवी जमवाय माता है, और इष्ट देवी जो है वो कौन है इनकी? इष्ट देवी जो इनकी है वो है आपकी शीला माता, ठीक है, शीला माता इनकी इष्ट देवी है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ, यहां पर किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ, किसी को दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शीला देवी को किसका भोग लगाया जाता है? चरणामृत के रूप में शीला देवी को प्रसाद में क्या चढ़ाया जाता है? कमेंट करके बताओ जल्दी से, कमेंट करके बताओ क्या चढ़ाया जाता है शीला माता को प्रसाद के रूप में। बिल्कुल मान सिंह के पुत्रों की जो है बंगाल के अभियान में मौत हो गई थी और उनका एक पुत्र था जगत सिंह। जगत सिंह की भी मौत जो है वो बंगाल अभियान में ही हो गई थी। और इनकी जो रानी थी यानी जगत सिंह की जो माँ थी कनकावती, कनकावती ने जो है वो अपने बेटे जगत सिंह की याद में आमेर में जगत शिरोमणि मंदिर बनवाया था। क्या बनवाया था? मंदिर बनाया था। याद आ रहा है आपको? शीला माता को जो है वो तो आज मैं दिला दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई, मेरे पास आ जाना तो मैं जो है वो मैं पटाखों की पांच सात लड़ियां दिला दूंगा। पापा से तो मत मांगो वरना पापा पीट डालेंगे, ठीक है, पीट डालेंगे पापा। आइए इनकी सांस्कृतिक उपलब्धियों को जानने का प्रयास करते हैं। पापा से पटाखे मत मांग लेना आप, ध्यान रख लेना, इधर आ जाना, मैं दिला दूंगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है। पांच लड़ी दिला दूं पटाखों की। आगे लिखिए सांस्कृतिक उपलब्धियां क्या है इनकी। ऐसा है कि अब तो इतना पटाखों का शौक नहीं है, लेकिन बचपन में जो था ना, बड़ा पटाखों का शौक था कि यार दीपावली पे पटाखे लाएंगे, लेकिन उस समय हमारे पास पैसे नहीं होते थे। और वही बात है जैसे सुभाष कह रहा है ना कि ऐसे ही हमारे घर वाले भी पटाखे दिलाते नहीं थे, तो हमने भी जुगाड़ू थे हम। आजकल के बच्चे तो इतने जुगाड़ू नहीं, लेकिन हम बड़े जुगाड़ू थे। और हमने फिर जब घर वालों ने पटाखे नहीं दिलवाए ना, तो हमने, और उस टाइम हम कौन से पटाखे मांगते थे, ऐसे कोई बड़े बड़े सूतली बम नहीं मांगा करते थे, हम पटाखे मांगते थे। वो रील आती थी, रील एक तो आती थी पंद्रह बीस रुपए की बंदूक, और एक आती थी रील की डब्बी, और शायद वो रील की डब्बी दो रुपए की एक डब्बी आती थी, और उसमें पांच छोटी छोटी डब्बियां आती थी, है ना। तो हम वो मांगते थे कि इसका एक हमें पूरा पूरा एक जो है वो दिला दो, तो घर वाले दिलाते नहीं थे, क्योंकि थोड़े सी दिलाते थे, दो तीन डब्बियां, तो वो हम आधे घंटे में जला देते थे। अब दोबारा घर वाले दिलाते नहीं थे, तो फिर हमने जुगाड़ बिठाया कि यार जुगाड़ करे। तो हम कैसे जुगाड़ निकालते थे, हमने जुगाड़ ऐसे निकाला कि हमने जो माचिस होती है ना, माचिस, माचिस जो है, एक सेकंड रुको, हमने क्या किया कि माचिस जो होती है ना, माचिस, उस माचिस के आगे जो रोगन लगा होता है ना, जो जलता है, माचिस के उस रोगन को, एक बार लाइट की थोड़ी सी दिक्कत आ गई है ना, तो माचिस के उस रोगन को हम क्या करते थे कि ऐसे छील लेते थे, और छील कर उसको क्या करते थे कि एक वो आता था जो पेच आता था, एक ऐसे नट आता था, उस नट में दो वासर लगे होते थे, और उस नट के बीच में उस रोगन को फंसा देते थे।
ठीक है, और नट के बीच में रोगन को फंसाकर फिर उसको नट को टाइट करके और ऐसे जमीन पे मारते थे और फिर पटाखे की आवाज आती थी भटाक। क्या आती थी? बट बढ़ा भट भट, है ना। तो काफी ज्यादा खुशी महसूस होती थी। या फिर इसका एक और तरीका भी था, पिलास लेते थे हम और पिलास के बीच में जो है वो, वो माचिस की जो तिल्ली होती थी उसका रोगन डालते थे और फिर उस पलास को ऐसे पकड़ के और ऐसे भिड़ाते थे जमीन पे, तब भी उसमें से जो है वो पटाखे की आवाज निकलती थी। तो जुगाड़ कर लेते थे, अगर पैसे नहीं है सुभाष तो जुगाड़ कर लो, या फिर हमारे पास आ जाओ, हम आपको पटाखे दिला देते हैं, है ना। नट गवाए हैं ना, नट गवाए हैं, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं, इनकी सांस्कृतिक उपलब्धियों की चर्चा करते हैं कि इनकी कौन-कौन सी सांस्कृतिक उपलब्धियां थी, आइए चर्चा करते हैं। देखिए, सांस्कृतिक उपलब्धियों में इन्होंने बहुत सारे महलों का निर्माण करवाया था। सांस्कृतिक उपलब्धियों की अगर इनकी चर्चा करते हैं हम तो इन्होंने कई महलों का निर्माण करवाया था, जैसे कि कमेंट में आप लिखो। इन्होंने जो है वो आमेर के महलों का निर्माण करवाया, आमेर के महलों का निर्माण करवाया इन्होंने। इन्होंने जो है वो, इनकी रानी थी कनकावती, रानी कनकावती ने, रानी कनकावती ने अपने पुत्र जगत सिंह की याद में, अपने पुत्र जगत सिंह की याद में आमेर में जगत शिरोमणि मंदिर बनाया। जगत शिरोमणि क्या बनाया? मंदिर बनाया, जगत शिरोमणि मंदिर बन।
जगत सिंह जो है बंगाल अभियान में जो है वो मारे गए थे, याद रखना, ठीक है। जगत सिंह बंगाल अभियान में मारे गए थे। और इस मंदिर में जो है वो, इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण जी की, भगवान श्री कृष्ण जी की जो मूर्ति है उसकी पूजा मीराबाई करती थी। इसी मूर्ति की पूजा जो है वो मीराबाई चित्तौड़ में किया करती थी। मीराबाई चित्तौड़ की है तो वो किया करती थी इसमें, ठीक है, याद रख सकते हैं आप, बहुत ही सीधे सीधी बात है। इसके बाद देखिएगा, इन्होंने वृंदावन में राधा govind मंदिर का निर्माण करवाया। वृंदावन में राधा govind मंदिर का निर्माण करवाया। आपने जैसे कभी-कभी रीट में अब जैसे पद वगैरह कम हो गए हैं और ऐसे कभी-कभी पढ़ते पढ़ते बच्चा जो है डिमोटिवेट हो जाता है, तो फिर वो ऐसे रील चलाता है, है ना, रील चलाता है तो उसके सामने ऐसे गीत आता है कि वृंदावन जाऊंगी सखी ना लौट के आऊंगी। गीत सुना होगा आपने ये, वृंदावन जाऊंगी सखी ना लौट के आऊंगी। तो फिर मन करने लगता है कि यार आप ही चलना ना, वृंदावन चलना, और फिर लौट के को नहीं, आप बैठे ही रहना, है ना, है ना। ऐसे मन करता होगा कभी कभी कि आप ही निकल जावा घर से और वृंदावन चल जावा और बैठी रहा और बस अब पढ़ाई पढ़ाई सब छोड़ के आगे बढ़ जाओ, है ना, भगवान श्री कृष्ण की आराधना में चले जाते हैं। लेकिन ऐसे हम अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों को छोड़ के नहीं जा सकते। एक समय आएगा जब आप साठ साल के हो जाओगे, रिटायर्ड हो जाओगे ना गवर्नमेंट जॉब से, आपके बच्चे बड़े हो जाएंगे, उनकी भी शादी हो जाएगी ना, फिर आप जाना वृंदावन और फिर वहीं पर चाहे रह लेना। फिर टाबर भी कहेगा बापू जी कोई बात नहीं, बैठे रहोगे, बैठे बैठे रहो, कोई दिक्कत को नहीं, है ना। ऐसे मन में ख्याल आ सकते हैं। तो इसके बाद देखिए इनके दरबार में जो विद्वान थे उनकी चर्चा करते हैं। तो इनके दरबार में एक विद्वान था, दरबारी विद्वान, दरबारी विद्वान था एक जिसका नाम था पुंडरीक विट्ठल।
विट्ठल नामक एक विद्वान था और इसने कई पुस्तकों की रचना जो है वो की थी। कौन कौन सी पुस्तकों की इसने रचना की थी विट्ठल ने? विट्ठल ने रचना की थी रागमाला, राग मंजरी, रागमाला, राग मंजरी, राग मंजरी, राग चंद्रोदय और चौथी पुस्तक कौन कौन सी थी इनकी? नर्तक निर्णय, नर्तक निर्णय। ये चार किताबें इन्होंने जो है वो लिखी थी, याद रखना। इनकी उपाधि थी, इनको मिर्जा की उपाधि दी थी अकबर ने और फरजंद की उपाधि दी थी अकबर ने, याद रखना। उपाधियां मिर्जा राजा और दूसरी उपाधि थी फरजंद। किसने दी थी? अकबर ने। और फरजंद का अर्थ होता है गोद लिया हुआ पुत्र या दत्तक पुत्र या बेटे के समान, या बेटे के समान, ठीक है। तो कल पढ़ेंगे हम मिर्जा राजा जयसिंह 1621 से लेकर सोलह सौ सड़सठ तक का शासनकाल। थोड़ा सा आप मुझे मोटिवेट करने का प्रयत्न करें, मैं तो आपको हमेशा करने का प्रयत्न करता ही हूं। इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि और बच्चे हमसे, आपसे, इस परिवार से जुड़ सके और बेहतरीन सेशन हम आपके लिए ला सके। और थोड़ा सा आप अपना सहयोग जो है कर सकते हैं। अभी ज्यादातर बच्चे जो है वो या तो डिमोटिवेट रहे हो रहे हैं, या फिर वो त्योहार में लगे हुए हैं, या फिर वो कोई अनशन की खबरें देखने में लगे हुए हैं। तो थोड़ा सा और प्रयत्न कर रहे हैं हम, थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग करने का प्रयत्न करेंगे इन सेशनों को। मैं सोच रहा हूं कि कैसे इनको और ज्यादा रुचिकर बनाया जा सके, क्योंकि कल एक बच्चे ने जो कमेंट किया था ना, नाम तो मुझका, मुझे उसका याद नहीं है, लेकिन उसने ये कहा कि सर हम बोर हो जाते हैं पढ़ते पढ़ते। तो उस बात ने मुझे बड़ा ही चिंतित किया कि यार बिल्कुल बोर तो हो ही जाते होंगे बच्चे, क्योंकि पढ़ना थोड़ा कठिन है और हम बीच में कोई चर्चा ऐसी करते नहीं है। तो अब ऐसा प्रयत्न करेंगे हम दीपावली के बाद जो सेशन आएंगे, अभी मैं चिंतन कर रहा हूं, आप भी अपनी कोई सुझाव दे सकते हैं कि हम इन सेशनों को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, ताकि आप बोर ना हो, क्या करें, ऐसा क्या करें, तो आप इसके बारे में अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ताकि हम उस पर अमल कर सकें और बहुत जल्दी हम प्रयत्न करेंगे कि इन सेशनों को और ज्यादा इंटरेस्टिंग जो है आपके लिए बनाए जाएं। अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।